नमस्कार दोस्तों, आज की ये वीडियो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस को लेकर के है और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस में खास तौर पे कंपोजिट की, कंपोजिट की क्या होती है और इसके अलावा कैंडिडेट की, की क्या होती है। कंपोजिट की के बारे में तो पहले भी बात कर चुके हैं और प्राइमरी की तो बहुत सारी वीडियोस पहले ही मैंने रिलीज की हुई हैं, तो प्राइमरी की तो कम से कम आपको समझ में आ ही गई होगी। लेकिन अब बात करनी है हमें कंपोजिट की की और कैंडिडेट की की। कंपोजिट की क्या होती है? कंपोजिट की प्राइमरी की के जैसे एक्ट करती है लेकिन प्राइमरी की नहीं होती है। प्राइमरी की क्या होती है? प्राइमरी की एक यूनिक की होती है जो कि database में पाई जाती है, या आपको स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर में नहीं मिलेगी, ठीक है। और जो कैंडिडेट की होती है वो क्या होती है? जैसे मान लीजिए आपने एक database बनाया, उस database में बहुत सारी टेबल्स बनाई और बहुत सारे टेबल्स में अलग अलग प्राइमरी कीज बनाए, तो उस पूरे को एक तरह से हम ले लें, उस पूरे database को ले लें जिसमें आपने बहुत सारी प्राइमरी कीज बनाई हैं, तो उस पूरे को कंबाइंड रूप से हम बोलेंगे कैंडिडेट की। तो ये होती है कैंडिडेट की और ये होती है कंपोजिट की और ये होती है प्राइमरी की, ठीक है। फॉरेन की के बारे में मैं पहले ही बता चुका हूं। जैसे कि किसी स्टूडेंट का नाम, ठीक है, वो प्राइमरी की हो सकता है क्योंकि एक स्कूल या एक क्लास में एक स्टूडेंट के नाम से कई बच्चे हो सकते हैं। जैसे कि कोई एक स्टूडेंट है जिसका नाम एग्जांपल के तौर पे मैं ले, मैं ले लेता हूं राम, ठीक है, तो एक स्टूडेंट का नाम राम है, तो ऐसा हो सकता है कि उस क्लास में और भी बच्चे हों जिनका नाम राम हो, तो ऐसे कंडीशन में ये हो जाता है फॉरेन की। तो कैंडिडेट की के बारे में थोड़ा सा डिटेल में और कंपोजिट की के बारे में डिटेल में चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और वहां पर देखते हैं कि कैंडिडेट की और कंपोजिट की क्या होता है। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। ओके,
तो हम आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और अब हम यूज करने जा रहे हैं कैंडिडेट की को। कैसे यूज करेंगे देखिए, यहां से गए और यहां से डिजाइन व्यू पे चले गए। अब ये टेबल बना रहा है, टेबल वन ही रहने देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। प्राइमरी की तो आपको दिख ही रही है, ये आईडी है, ये प्राइमरी की हो सकती है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, यहां पर अगर मैं लिख देता हूं नेम ऑफ स्टूडेंट, ये लिखा मैंने नेम ऑफ स्टूडेंट, ठीक है, तो ये हो गया नेम ऑफ स्टूडेंट। अब ये जो नेम ऑफ स्टूडेंट है ये तो प्राइमरी की हो नहीं सकता, तो इसकी जगह आप कुछ और रख सकते हैं। इसको मैं क्या करता हूं, स्टूडेंट को कट कर लेता हूं और इसको यहां पर रखेंगे हम। यहां पे स्टूडेंट का रोल नंबर आ जाएगा, क्योंकि रोल नंबर तो प्राइमरी की हो सकता है, एक क्लास में एक स्टूडेंट को सेम रोल नंबर तो मिल नहीं सकता है, ठीक है। जब भी होगा तो एक स्टूडेंट को जो रोल नंबर मिला होगा उससे डिफरेंट दूसरे को मिलेगा। तो ये एक ले लिया फील्ड हमने रोल नंबर और दूसरा फील्ड ले लिया नेम ऑफ स्टूडेंट, ठीक है। तो ये एक टेबल में हुआ, ये एक टेबल में हुआ, ठीक है। दूसरा टेबल अगर हम बनाते हैं तो दूसरे टेबल में भी हम सेम काम कर सकते हैं। तो फिलहाल एक ही टेबल में दिखाता हूं। प्राइमरी की तो आपने देख ही लिया, और ये आपका फॉरेन की है नेम ऑफ स्टूडेंट, क्योंकि एक क्लास में एक नाम से अदर स्टूडेंट भी हो सकते हैं, तो इसलिए इसको फॉरेन की बोलेंगे।
रही बात कंपोजिट की की, तो कंपोजिट की की बात अभी करते हैं। फिलहाल मैं क्या करता हूं, यहां से व्यू पे क्लिक कर देता हूं। तो व्यू पे क्लिक किया तो यहां पर ऑटो नंबर डेटा टाइप लेने के चलते यहां पे नंबर खुद से आएगा, बस हमको नाम लिखना रहेगा, बाकी नंबर हमारा खुद से आता चला जाएगा, ठीक है। तो यहां पे लिखता हूं सुयश, सुयश शुक्ला कर देते हैं। तो ये एक नाम हमने लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। अब ये लिखने के बाद यहां पर आते हैं, यहां पे लिखता हूं मैं सचिन वर्मा, ये लिखा सचिन और फिर लिख दिया वर्मा, ठीक है। अब ये दो नाम हमने लिख दिए। अब इसमें प्राइमरी की और कैंडिडेट की में डिफरेंशिएट कैसे करें? देखिए इसमें कैंडिडेट की भी है और प्राइमरी की भी है, ठीक है। अब कैसे है वो आपको बता देता हूं। पर देखिए इसका स्क्रीनशॉट मैंने लिया है। अब देखिए यहां पर जो है ये रोल नंबर हो जाता है प्राइमरी की, ये कौन सी की है, प्राइमरी की है, रोल नंबर प्राइमरी की है, तो यहां पी लिख दिया मैंने, ठीक है। अब इन दोनों को अगर मिला दे, अब देखिए name of student foreign key है, लेकिन इन दोनों को अगर कंबाइंड रूप से मिला करके देखें तो एक प्राइमरी की है और दूसरी क्या है, फॉरेन की है। ये हो गई प्राइमरी और ये है फॉरेन की। फॉरेन की के आगे एफ लिख देता हूं, ठीक है। तो ये फॉरेन की, अब दोनों को मिला दिया जाए, यानी इन दोनों को कंबाइंडली अगर हम देखें तो इसको बोल सकते हैं कैंडिडेट की। क्या बोलेंगे, कैंडिडेट की। अब बहुत सारे टेबल्स आपने बनाए हैं और उन बहुत सारे टेबल में अलग अलग प्राइमरी कीज बनाई है आपने, ठीक है। तो उनमें भी हम कैंडिडेट की को देख सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने यहां पे बताया आपको, वहां पर भी कैंडिडेट की हो सकता है, ठीक है। चलिए आपको एक और एग्जांपल सेट करके दिखाता हूं कि कैंडिडेट की का एग्जांपल क्या हो सकता है। तो ये बात समझ में आ गई ना। चलिए आइए आगे आते हैं, नया टेबल फिर से बनाते हैं। ये नया टेबल आ गया। इस टेबल को मैं नाम देता दे देता हूं प्रोडक्ट टी। प्रोडक्ट टी यानी प्रोडक्ट का टेबल, ठीक है। तो ये प्रोडक्ट टी नाम दे दिया। अब यहां पर प्रोडक्ट की आईडी आएगी, ठीक है। ये प्रोडक्ट की आईडी है, ध्यान दीजिएगा। और यहां पर इसका मैं चेंज कर देता हूं, डेटा टाइप शॉर्ट टेक्स्ट रख देता हूं, ठीक है। शॉर्ट टेक्स्ट रखेंगे, लॉन्ग टेक्स्ट नहीं, शॉर्ट टेक्स्ट रखना है, ठीक है। और यहाँ पे प्रोडक्ट का नेम आएगा, तो यहाँ पे लिख देते हैं प्रोडक्ट नेम। तो सिंपल में मैं लिख दिया product name, product name short text होगा और यहाँ पर आएगी प्रोडक्ट की प्राइस। क्लियर। तो ये हो गया प्रोडक्ट की प्राइस की बात, ठीक है। तो इसे रख देंगे करेंसी डेटा टाइप। तो ये सब हमने कर लिया, इस पर क्लिक करके और यहाँ यस कर देंगे। जैसे ही यस करेंगे तो यहाँ पर आईडी आ रहा है, तो यहाँ पर आईडी मैं रखता हूँ एस जीरो वन, ठीक है। ये ये लिख दिया एस जीरो वन। इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ये प्रोडक्ट का नेम छोटा पड़ रहा है तो यहां से इसको खींच करके बड़ा कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे प्रोडक्ट में लिख देता हूँ शुगर, शुगर यानी चीनी, और यहाँ पे इसकी प्राइस आएगी। तो मान लीजिए यहाँ पैंतालीस रुपए किलो चीनी रख देते हैं, ठीक है। इसी तरीके से एस जीरो टू करते हैं। दूसरा जो प्रोडक्ट है वो है pulse, P U L S E pulse, और पल्स जो है मान लीजिए सौ रुपए किलो है, तो यहाँ सौ लिख दिया, हंड्रेड लिख दिया। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोनों ही चीजें आपको दिखाई दे रही हैं, ठीक है, दिखाई दे रही है ना। क्या, पहला तो आईडी और दूसरा प्रोडक्ट नेम और यहाँ प्राइस है, ठीक है। तो अब देखिए इसमें क्या प्राइमरी की होगी और क्या फॉरेन की होगी। हमारे database में यही था ना। तो देखिए आईडी तो हो जाएगी प्राइमरी की, ये तो आपको पता है ही, अभी थोड़ी देर पहले भी मैं बता रहा था। और ये हो जाएगा फॉरेन की, यानी एफ फॉरेन की एफ से हो जाएगी, ठीक है। और ये क्या है, किसी प्रोडक्ट का कीमत अगर एक किलो का कीमत पैंतालीस रुपए है तो दूसरे प्रोडक्ट का कीमत तो पैंतालीस रुपए हो ही सकता है। तो फिर इस कंडीशन में ये भी बन जाता है फॉरेन की, ठीक है। तो आप चाहे इन दोनों का सेगमेंट ले लीजिए, ये देखिए ये आईडी है, आईडी हमेशा अलग होगी, तो ये इन दोनों का सेगमेंट लीजिए, या आप चाहे तो आप चेंज भी कर सकते हैं, आप इन दोनों को भी ले सकते हैं। देखिए ये आईडी तो रहेगा ही, कॉमन है, इन दोनों को भी ले लेंगे तो ये दोनों भी हो जाएंगे कैंडिडेट की। क्या हो जाएंगी? कैंडिडेट की। ये लिख दिया मैंने कैंडिडेट, कैंडिडेट, ठीक है। तो ये होता है कैंडिडेट की और ये होता है फॉरेन की। उम्मीद करता हूं बात समझ में आई होगी। अब एक टॉपिक और रह गया है, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं, यानी कंपोजिट की के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो कंपोजिट की क्या होगा, तो चलिए एक और टेबल बनाते हैं। क्रिएट पे चलते हैं और यहां से टेबल पे चलते हैं और यहां से व्यू पे क्लिक कर देते हैं। ये टेबल टू लिखा हुआ आ रहा है, हम इसको नाम चेंज कर देंगे। हम यहाँ लिख देते हैं स्टूडेंट टी, यानी स्टूडेंट की टेबल, स्टूडेंट टेबल बना लेते हैं। ये हो गया स्टूडेंट टेबल। अब मान लीजिए किसी स्टूडेंट के रजिस्ट्रेशन नंबर को आपने प्राइमरी की बना दिया, ठीक है। रजिस्ट्रेशन नंबर को क्या बना रहे हैं? प्राइमरी की, ठीक है। अब ये मेरे समझाने का तरीका है, आप अलग तरीका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैं समझाने के लिए कर रहा हूं ताकि आपको कंपोजिट की भी अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। अब यहां पर आए तो अब रोल नंबर तो देना ही देना है स्टूडेंट का, तो यहां पे दे दिया मैंने रोल नंबर, रोल नंबर ये दे दिया रोल नंबर। अब रोल नंबर भी तो यूनिक की है, तो अभी तो आपने प्राइमरी की इसको बना दिया, तो इसको क्या करेंगे, तो यहां से जाएंगे इसको नंबर रख देते हैं, या यहां से जाकर के इसे हम शॉर्ट टेक्स्ट रख देते हैं, ठीक है। लेकिन हम ये चाहते हैं कि जब भी ले तो इसमें भी यूनिक वैल्यू ही ले। तो जब यूनिक वैल्यू की बात करेंगे तब तो इसको प्राइमरी की बना दिया है रजिस्ट्रेशन नंबर को, तो रजिस्ट्रेशन नंबर को प्राइमरी की बनाया है तो रजिस्ट्रेशन नंबर में यूनिक वैल्यू कंटेन करेगा, बाकी तो ये फॉरेन की बन जाएगी ना। तो अभी हम क्या करेंगे, यहां से इसको सेलेक्ट रखेंगे और आएंगे कहां, यहां पे इंडेक्सेस लिखा हुआ है, इंडेक्स्ड, ये देख सकते हैं, यहां पर आ जाइए। और यहां पर आने के बाद यहां पर आकर के यस डुप्लीकेट ओके दिया हुआ है, यस नो डुप्लीकेट दिया हुआ है, ये दोनों दिखाई दे रहा है। तो बस ये यस नो डुप्लीकेट कर दीजिए और बस यहां पर आइए, नेम ऑफ स्टूडेंट दे दीजिए, नेम ऑफ स्टूडेंट, तो ये दे दिया हमने। अब इसमें एक ही टेबल में दोनों चीजें हैं, दोनों क्या तीनों चीजें हैं, ठीक है, आ, तीनों क्या चारों चीजें हैं, ठीक है। अब कौन कौन सी चीजें आइए देखते हैं। यहां पर आए और यहां से क्लिक किया व्यू पे और यहां से यस कर दिया, तो अभी देखेंगे यहां पे रजिस्ट्रेशन नंबर भी आ गया है और ये आ गया रोल नंबर और ये आ गया नेम ऑफ स्टूडेंट। तो यहां पर रजिस्ट्रेशन नंबर तो प्राइमरी की है, ये तो आपको पता है। अब रोल नंबर प्राइमरी की नहीं है, कंपोजिट की है। कंपोजिट की का कैरेक्टर क्या होता है, ये प्राइमरी की के जैसे एक्ट करता है कंपोजिट की, ठीक है। तो अगर मान लीजिए मैं यहां पर roll number R zero one दे देता हूं और यहां पे नेम ऑफ स्टूडेंट राहुल दे देता हूं, ये लिख दिया मैंने राहुल, ठीक है। अब फिर नीचे आते हैं, यहां पे रजिस्ट्रेशन नंबर टू ऑटोमेटिकली आ जाएगा। यहां पर अगर मैं आर जीरो वन देने की कोशिश करता हूं तो ये तो अभी एक्सेप्ट कर गया है, और यहाँ पे दूसरे स्टूडेंट का नाम दे देता हूं, ठीक है। अभी जैसे ही एंटर करके नीचे आएंगे तो लिखा हुआ है the changes you requested to the table were not successful because they would create duplicate values in the index primary key और relationship, change the data type. तो अभी हमें यहां पर चेंज करना पड़ेगा, हम डाटा टाइप क्यों चेंज करें, यहां पर चेंज कर दीजिए, देखिए अभी ये काम हो जाएगा। तो यहां पर आए, अब देखिए ये एक्सेप्ट कर गया तुरंत, ठीक है। इसी तरीके से हम आर जीरो टू एक बार दे चुके हैं तो दोबारा नहीं दे सकते। यहां पर नाम जो भी देना है, जैसे मान लीजिए नाम नाम लिख दिया रितेश, ठीक है, और यहाँ पे आएंगे तो ये एक्सेप्ट ही नहीं करेगा क्योंकि आपने इसे बना दिया कंपोजिट की। ये एक्ट तो प्राइमरी की के जैसे ही करेगा, लेकिन ये प्राइमरी की नहीं है, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं बात समझ में आई होगी। अब देखिए प्राइमरी की जब होगा तो यहां पर ये की सा शाइन बना होगा, ये की देख रहे हैं, और यहां पर प्राइमरी की भी बना हुआ है, ठीक है। तो यहां पर जो है इसे हमने प्राइमरी की बनाया था, इसको प्राइमरी की नहीं बनाया था, इसे तो कंपोजिट की बनाया मैंने। यहां पर डिस्क्रिप्शन में लिख देता हूं कंपोजिट की, कंपोजिट की, ठीक है। तो ये लिख दिया कंपोजिट की, समझ में आई बात। अब देखिए यही कंपोजिट की है, तो यहां पर ये कंपोजिट की है, ये जो रोल नंबर है ये कंपोजिट की है। अब रोल नंबर को और ये जो ये दोनों जो है, इन दोनों को अगर मिलाते हैं तो भी ये कैंडिडेट की के जैसे एक्ट करेगा। अगर इन दोनों को भी मिला देते हैं तो ये भी कैंडिडेट की के जैसे ही एक्ट करेगा। एक कैंडिडेट का रोल नंबर और नाम दोनों साथ हो तो ऐसे कंडीशन में रोल नंबर अगर डुप्लीकेट वैल्यू ना ले रहा हो तो भी ये कैंडिडेट की के जैसे ही वर्क करेगा। अगर हम रजिस्ट्रेशन नंबर और नेम को मिला दें तो भी ये कैंडिडेट की के जैसे वर्क करेगा। तो ये होता है कैंडिडेट की, प्राइमरी की और फॉरेन की। उम्मीद करता हूं बात पूरी क्लियर हो गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और कोई सवाल हो तो जरूर पूछिएगा। Thank you for watching this video.